शाजहापूर के बासिंदों के लिए बुधवार का दिन सोगातों भरा रहा। इस दोरान परिवहान मंत्री दयाशंकर सिंग ने कहा कि उत्तर प्रदेश में रोडवेज के लिए जल्दी 15,000 बसे खरीदी जाएंगी। अलगर जिलों से अयोध्या के लिए 25 जबल डेकर बसे चलाई जाएंगी। इससे पहले 12 करोन 14 लाग से शहर को टूलेम से जोडने वा लाइसेंस प्राप्ट कर सकते हैं कहीं जाने के जूरत नहीं है पर्मानेंट लाइसेंस के लिए हमारे टेस्ट के लिए आना परता है हर जनपज में हम डी टी आई खोलने हैं डैबिंग ट्रेणिंग इस्चुट और एक कर रुपया हम सब्षिटी दे रहे हैं कोई भी प्र परतों के अनुसार उसमें सेमुलेटर और गारिया रखनी पड़े जी ट्रेनिंग के लिए और खोल सकता है उसका तीन कुरून रुपया उसके लागत लगेगी एकुरून रुपया हम सबसीडी देंगे और हम जो है 17 जिलो में 17 अपने कमिस्टरियों में हम आट्रूमेटिक ड्राइविंग ट्रेनिंग शुट बना चुके हैं पांच उसमें से मारूती ने मुझसे लिया है तो उससे कोई बेक्ती मानुवल नहीं रहेगा सब आट्रूमेटिक रहेगा सेंसर से आपकी टेस्टिंग होगी न कोई किसी को पास कर सकता है न किसी को कोई फेल कर सकता है यह 17 जग में बना चुका हूँ और आट्रूमेशन के लिए काम चल ला है बहुत जल्द जो है लोगों को उसकी लाब मिलेगा और हर जनपद में एक डिटी आई खोल ला हूँ कोई भी बेक्ती हो एक से दो भी खोल सकता हूँ कोई और एक कॉन रुपया अनुदान भी देंगे तो कोई भी अब मैनुवल नहीं रहेगा किसी तरह का कोई भरस्याचाट नहीं रहेगा इस दोरान परिवहान मंत्री दयाशंकर सिंग ने कांग्रेश की भारत जोडो निया यात्रा और समाजवादी पार्टी के पीडिये पर भी जमकर निशाना साथा दयाशंकर सिंग ने अखलेश यादों पर निशाना साथते हुए कहा कि जो राम का ना हुआ वह किसी का नहीं ह चुकी है अपने घोर भी रोधी बसपा से 2019 में समझोता करके वह लड़ी और मोधी दी के लोहर को नहीं रोग पाई मोधी दी किस बार सुनामी बहेगी और नहीं जाएंगे फिर बोलना है के बाइस के बाद जाएंगे उसी बीच में उनके मासचिव करें तो और वोट की रायनिति कर रहे हैं वह जो हैं वह राम भक्त होते तो उसके लिए डेट नहीं दुनिया से लोग अपने जन्मा और जीवन को धन्ने करने के लिए जोद्यार है उस समय ये लोगों को ये कहना कि हम जाएंगे नहीं जाएंगे इस तरह का प्रशन कड़ा करना क्योंकि जो राम का नहीं है वो किसी का नहीं खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया